बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हिज्बुल्लाह simply means party of God. ये एक लेबनीज शिया पैरामिलिट्री ग्रुप है, या ये कह लो कि दुनिया का सबसे बड़ा नॉन स्टेट एक्टर। इसकी फौज दुनिया भर की 95% मिलिट्री से ज्यादा पावरफुल है, ये इसराइली एक्सपर्ट्स का मानना है उनकी रिपोर्ट्स में। लेकिन लेबनान के अंदर ये एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल फोर्स भी है, बिना इनके लेबनान की सियासत सांस तक नहीं ले सकती। सदर्न लेबनान मतलब लेबनान का वो इलाका जो इसराइल के साथ लगता है, या बेरूत शहर के सबर्ब में हेल्थ, एजुकेशन, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स और दूसरी अथॉरिटीज को हिज्बुल्लाह डायरेक्टली कंट्रोल करता है। इवन इस रीजन में सिक्योरिटी को भी हिज्बुल्लाह ही देखता है। इसीलिए वेस्टर्न एक्सपर्ट्स इन्हें कहते हैं a state within a state, मतलब एक मुल्क के अंदर एक और मुल्क। अब ऐसा नहीं है कि लेबनान में गवर्नमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन और फौज ना हो, ये सब हैं। तो सवाल उठता है कि आखिर कैसे एक ग्रुप के पास अपनी फौज है जो मुल्क की फौज से ज्यादा ताकतवर है, इनके पास उनसे ज्यादा बेहतर हथियार हैं, अपनी खुद की एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, फॉरेन रिलेशंस हैं, इवन खुद का रिकॉग्नाइज्ड एरिया है, और ये लोग इसराइल से सीधे पंगा ले रहे हैं बिना बेरूत में बैठी सरकार से इजाजत लिए। इन सारी बातों को एक एक करके समझेंगे, लेकिन सबसे पहले समझते हैं कि इस जंग में हिज्बुल्लाह का क्या रोल है। हिज्बुल्लाह जंग के पहले दिन से इसराइल पर हमले कर रहा है। आप ये कह सकते हैं कि हिज्बुल्लाह एक लौती ऐसी साइड है जो हमास के साथ पहले दिन से इस जंग में कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहा है। इन्होंने इसराइल पर हजारों हमले किए हैं, जिनमें ड्रोन्स, रॉकेट्स और कुछ शॉर्ट रेंज हथियारों का इस्तेमाल किया गया है। साथ में मिसाइल्स से कुछ बड़े हमले भी किए हैं डीप इसराइल में। कई बार हिज्बुल्लाह के फाइटर्स इसराइल में घुसकर इनकी आर्मी को टारगेट कर रहे थे। इन्होंने नॉर्थ साइड में जितनी भी मिलिट्री पोस्ट और चेक पॉइंट्स हैं उन्हें निशाना बनाया है, जिनमें से कुछ तो कंप्लीटली तबाह हो चुकी हैं। टेंशन को इतनी ज्यादा बढ़ते देख इसराइल ने अपने पचासी हजार लोगों को नॉर्दर्न बॉर्डर टाउन से पूरी तरह हटा लिया है। दर्जनों इसराइली फौजी हिज्बुल्लाह के हमलों में मारे गए हैं, लेकिन इसराइल यहां पर भी गजा की तरह डेटा मैनिपुलेट कर रहा है और अपने लॉस को कम दिखाने की कोशिश कर रहा है। पर हिज्बुल्लाह का दावा है कि उन्होंने कई इसराइली फौजी मार गिराए हैं। हिज्बुल्लाह की तरफ भी इसराइली रिटेलिएशन में काफी लॉस हुआ है। इनके 200 से ज्यादा फाइटर्स मारे गए हैं, जिनमें कई बड़े कमांडर्स और उनकी फैमिली वाले शामिल थे। साथ में 20 सिविलियंस और बहुत ज्यादा सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा है। इसराइली गवर्नमेंट डेटा के अकॉर्डिंग हिज्बुल्लाह ने उनके 500 से ज्यादा घर डैमेज या कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिए और कई इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स को बुरी तरह डैमेज कर दिया है। इसराइल जंग की शुरुआत से अब तक हिज्बुल्लाह को कई धमकियां दे चुका है कि रुक जाओ, हम पर हमले मत करो, वरना हम इसके जवाब में बेरूत शहर को गजा की तरह जमींदोज कर देंगे। उनके कहने का सिंपल मतलब है कि वो यहां आएंगे और सिविलियंस का कत्ल करेंगे। लेकिन इसके जवाब में हिज्बुल्लाह ने कहा कि हमले नहीं रुकेंगे जब तक गजा में जंग चल रही है। और रही बात तुम्हारी धमकी की, तो हम भी तुम्हारा ऐसा हाल करेंगे कि तुमने सोचा नहीं होगा। यूनाइटेड नेशन ने भी जंग की पॉसिबिलिटी पर, मतलब हिज्बुल्लाह और इसराइल के बीच में, इसे डिजास्ट्रस बताया है कि अगर ऐसा हो गया तो दोनों साइड्स के पास इतनी कैपेबिलिटी है कि वो एक दूसरे को तबाह कर दें। वैसे ये एक रियलिटी है कि हिज्बुल्लाह और लेबनान इसराइल को पूरी तरह खत्म नहीं कर सकते, लेकिन ये उनकी ऐसी हालत कर सकते हैं कि इतने मुश्किल रीजन में इनका सर्वाइव कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाएगा।
हिजबुल्लाह के पास एक प्लस पॉइंट ये भी है कि इनके पास रशिया और ईरान का डायरेक्ट सपोर्ट है। दोनों कंट्रीज़ इस वक्त हिजबुल्लाह के कॉन्टैक्ट में है, दोनों कंट्रीज़ इसे हथियार सप्लाई कर रही हैं, खतरनाक हथियार। इसराइल ने कुछ दिनों पहले फ्रस्ट्रेशन में हिजबुल्लाह को धमकी दी कि हम लेबनान पर हमला कर देंगे। इसके जवाब में हिजबुल्लाह ने कुछ नहीं बोला, बल्कि और बड़ा हमला कर दिया ज़्यादा खतरनाक हथियारों से। ये हमले पिछले सारे हमलों से ज़्यादा खतरनाक थे। इसका मतलब है बिना कहे हिजबुल्लाह ने यह साफ़ कर दिया कि हम तुम्हारी धमकी से डरने वाले नहीं हैं। साथ में इस वक्त दोनों साइड्स के बीच में चांसेस ऑफ़ वॉर बहुत ज़्यादा हैं। दुनिया भर के जो मेजॉरिटी एक्सपर्ट्स हैं, वो इस चीज़ में राज़ी हैं कि दोनों साइड्स के पास कई वजहें हैं एक दूसरे से जंग ना करने की, लेकिन उसके बावजूद भी इस वक्त हिजबुल्लाह वर्सेस इसराइल कभी भी हो सकता है। करंट हालात को देखकर यही लग रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स इसराइल को ब्लाइंड सपोर्ट करने वाले अपने हार्ड स्टैंड पर अब ठंडा हो रहा है। वेस्ट में टू स्टेट सॉल्यूशन पर बात हो रही है। आने वाले टाइम पर यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स दोनों पैलेस्टीनियन स्टेट को रिकॉग्निशन दे सकते हैं। फ्रांस, जर्मनी और स्पेन, ये तीनों कंट्रीज़ फ़िलहाल इसराइल के खिलाफ बोल रही हैं। ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, इसे कभी किसी पर्टिकुलर वीडियो में समझेंगे। लेकिन अमेरिका ने इसराइल को नसीहत दी है कि वो हिजबुल्लाह पर हमले को बड़े प्रिसाइज वे में अंजाम दे, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो सिचुएशंस बिगड़ जाएँगी। बहुत से अमेरिकन एक्सपर्ट्स ने तो डायरेक्टली कह दिया है कि फ़िलहाल हिजबुल्लाह से भिड़ने की ज़रूरत नहीं है, अगर भिड़ोगे तो बुरी तरह हारोगे। यूनाइटेड स्टेट्स की गवर्नमेंट, पेंटागन और सीआईए, इन तीनों ने भी इसराइल को नसीहत दी है कि फ़िलहाल ऐसी बेवकूफ़ी मत करना, क्योंकि हालात बिगड़ेंगे और हम उन्हें बैलेंस नहीं कर पाएँगे। क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स भी मिडिल ईस्ट में ईरान के जाल में फंस रहा है। उसके मिलिट्री बेसिस पर छोटे बड़े मिलाकर 300 से ज़्यादा हमले हो चुके हैं और एक हमला तो जॉर्डन में हुआ है। ये काफ़ी यूनिक सी चीज़ थी, जिसमें तीन इनके फौजी मारे गए हैं और तीस फौजी घायल हैं। इसका मतलब जो जंग है वो वाइडर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट की तरफ़ बढ़ रही है, ना कि ये एक या दो देश के बीच में सीमित है। इसलिए यूनाइटेड स्टेट्स डर रहा है कि कहीं हम ईरान के साथ डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में ना आ जाएँ। मिडिल ईस्ट के इस कॉन्फ्लिक्ट से अगर कोई वॉर एस्केलेट होती है तो ना अमेरिका को कोई बड़ा नुकसान होगा ना ईरान का, लेकिन रीजनल वॉर इसराइल को मिटा देगी, ये सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। इनका हाल ठीक वैसा ही होगा जैसा अफगान गवर्नमेंट का हुआ था, वो कोलैप्स कर गए थे। और उसका रीजन ये होगा कि यूनाइटेड स्टेट्स की आर्मी को किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के बाद जाना पड़ेगा, रीजन छोड़ते ही उनके पॉकेट्स यहाँ पर कोलैप्स कर जाएँगे। अच्छा, हिजबुल्लाह इतना ताकतवर क्यों है? क्योंकि इनके पास एक लाख की फौज है। इसमें से जो 50 परसेंट है वो तो हिजबुल्लाह के परमानेंट मेंबर्स हैं या रिजर्विस्ट हैं, लेकिन रिमेनिंग जो 50 परसेंट है वो आम वक्त पर दूसरा काम करते हैं, अपनी नौकरियाँ और बिजनेसेस। लेकिन जब भी हिजबुल्लाह को उनकी जरूरत होगी वो वॉलंटियर्स की तरह इनके साथ लड़ने के लिए आ जाएँगे, क्योंकि इनके पास कंट्री की 30 परसेंट शिया पॉपुलेशन का ब्लाइंड सपोर्ट है। फिर हिजबुल्लाह के पास दो लाख के करीब रॉकेट्स हैं जो हमास के रॉकेट्स से ज्यादा एक्यूरेट हैं और इसराइल में कहीं पर भी हिट कर सकते हैं। अब इसराइल जैसे देश को टैकल करने के लिए इनके पास जो रॉकेट्स हैं ये गेम चेंजर की तरह हैं, इनकी तादाद ज्यादा होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इसराइल के पास जो आयरन डोम टेक्नोलॉजी है, अगर कोई 200, 300 या 400 रॉकेट्स फायर करता है तो आयरन डोम की एक्यूरेसी 90% होगी, वो 90% तक इंटरसेप्ट कर देगा।
लेकिन जैसे जैसे रॉकेट्स की तादाद बढ़ती रहेगी और ज़्यादा से ज़्यादा रॉकेट से हमले किए जाएँगे, उसकी एक्यूरेसी कम होती रहेगी। अगर 5000 रॉकेट्स तो उसकी एक्यूरेसी 50 परसेंट हो जाती। इन केस अगर 30,000 रॉकेट्स फायर कर दिए गए तो उसकी एक्यूरेसी 30 परसेंट ही रह जाएगी। और अगर और ज़्यादा हुए तो एक्यूरेसी 10 परसेंट से भी नीचे आ सकती है। ये एक बहुत बड़ी कमी है। फिर पर इंटरसेप्शन का जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा है। उतने में ये लोग सौ डेढ़ सौ रॉकेट्स बना देते हैं। फिर इनके पास मिसाइल्स हैं, गाइडेड मिसाइल्स हैं और इनकी एक्यूरेसी दुनिया के किसी दूसरे ग्रुप के मुकाबले ज़्यादा अच्छी है। हिजबुल्लाह के पास ईरानियन, रशियन और लोकली मेड तीनों टाइप के ड्रोन्स हैं। इनके पास पूरे इसराइल में कहीं पर भी हमला करने की कैपेबिलिटी है। टैंक्स हैं, रशियन एयर डिफेंस सिस्टम है, ईरानियन एयर डिफेंस सिस्टम है, कॉम्बैट एक्सपीरियंस है पूरे मिडिल ईस्ट में लड़ाई करने का। ये उन्हें एक प्लस पॉइंट देता है इसराइली आर्मी पर। फिर उनके पास रेगुलर सप्लाईज हैं इराक, सीरिया, रशिया और ईरान से। ये उनकी एक बहुत बड़ी ताकत है। देन इनके पास दस तरह के एंटी टैंक वेपन्स हैं, एंटी एयरक्राफ्ट वेपन हैं, एंटी शिप्स हैं जैसे सी सेवन ज़ीरो वन या सी एट ज़ीरो टू। फिर हमवीज हैं, बख्तरबंद गाड़ियां। और जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये कि ये कभी भी हिजबुल्लाह वर्सेस इसराइल नहीं होगा, ये लेबनान वर्सेस इसराइल होगा। इस वक्त भी लेबनीज आर्मी इसकी तैयारी कर रही है और उनकी अलग अपनी फायर पावर है। फिर हिजबुल्लाह, दोनों मिलकर और खतरनाक हो जाते हैं। और उस कंट्री के पास एक वजह भी है, शीबा फार्म, इनके खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए। और लगभग 80 परसेंट जो लेबनीज हैं वो इसराइल से नफरत करते हैं। इसीलिए यूनाइटेड स्टेट्स इन्हें समझा रहा है कि अभी हिजबुल्लाह से बिल्कुल मत भिड़ना। इसराइल के अंदर हमेशा हिजबुल्लाह को लेकर डर होता है। उनकी फौज, सरकार, यहाँ तक कि आम लोगों के मन में भी हिजबुल्लाह के हमले को लेकर डर बना रहता है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कि हिजबुल्लाह एक लौती ऐसी पावर है जिसने इसराइल को जंग के मैदान में हराकर उससे अपनी जमीन वापस छीनी है। सन 2000 में इसराइली आर्मी लेबनान छोड़कर भाग गई थी। ये कोई मुआहिदा नहीं था, ये एक पैनिक था।
The Israelis really had no option. It's delusional to suggest that they made this tremendous strategic military decision and they did want to get out because they were losing so many men. And in the end, what happened, and I was there that night and that morning, um, is that the South Lebanon Army, Israel's proxy Lebanese militia, collapsed. They fled in their private cars with their families to Israel, and I actually saw at one point Israeli soldiers running for their lives across the fields back to the border fence. This was not a strategic, carefully designed withdrawal, it was a panic.
उसके बाद साल 2006 में इसराइली आर्मी ने एक बार फिर से पूरी ताकत से लेबनान के ऊपर हमला किया। राजधानी पर एयर स्ट्राइक्स हो रही थी, ग्राउंड फोर्सेस हथियारों से लैस होकर लेबनान में घुस गई थी। लेबनान का टोटल ब्लॉकेड कर दिया गया था। इसराइल का मकसद था कि वो हिजबुल्लाह को जड़ से मिटा देगा और साउथ लेबनान पर कब्जा कर लेगा। उसके बाद ही वो लेबनान की सरकार से बात करेगा। और ब्रॉडर वे में उसका एक और प्लान था। वो चाहता था कि वो साउथ लेबनान के अंदर क्रिश्चियंस को मुसलमानों के खिलाफ भड़काकर यहां पर एक मिलिशिया बनाएगा और वो मिलिशिया पपेट रेजीम की तरह काम करेंगी, जो अपने आप को लेबनानी कहेंगी, अपने आप को अरब कहेंगी, लेकिन काम करेंगी इसराइल की तरफ से। और उसने ये काम कई साल पहले किया भी था, एसएलए फॉर्म करके, साउथ लेबनान आर्मी। पर हसन नसरल्लाह के हिजबुल्लाह ने ना सिर्फ इसराइल को धूल चटाई बल्कि उन्हें अपने मुल्क से एक बार फिर से खदेड़ दिया। इस जीत के बाद हिजबुल्लाह इसराइल से दो जंगें जीत चुका था, इसीलिए इसराइली फौज के मन में हिजबुल्लाह का खौफ बैठ गया।
उसके बाद 20 साल इसराइली मीडिया ने इतना कवरेज दिया हिजबुल्लाह को कि आम पब्लिक भी डरने लगी। अभी अगर तेल अवीव में बैठी सरकार और लेबनान में बैठी सरकार दोनों आपस में बात भी कर लें तो आम पब्लिक जो इसराइली है वो कहते हैं कि ये हिजबुल्लाह के डर से हो रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसराइल और लेबनान के बीच में इतनी खूनी दुश्मनी क्यों है? उनका अरब होना एक रीजन है क्योंकि पैलेस्टीनियंस भी अरब्स हैं, लेकिन ये सबसे बड़ा रीजन नहीं है क्योंकि 1948 में जब पहला नकबा हुआ उसके बाद पैलेस्टीनियंस को साउथ लेबनान में जाकर बसना पड़ा। 1967 में जब एक बार फिर से मैस एक्सोडस हुआ पैलेस्टीनियन पीपल्स का, तो वो लोग भी बड़े लेवल पर साउथ लेबनान में जाकर बसे। तो यहाँ पर पैलेस्टीनियंस की एक बहुत बड़ी आबादी हो गई थी। वहां पर पैलेस्टीनियंस के जो ग्रुप्स हैं लाइक पीएलओ और दूसरे वाले, वो सारे बहुत पावरफुल हो गए थे। वो लोग लेबनान की इंटरनल पॉलिटिक्स में भी इंटरवेंशन कर रहे थे, इवन वहां पर कंट्रोल करने की भी कोशिश कर रहे थे। अब लेबनान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स डिपेंड करती थी शिया, सुन्नी और मैरोनीत क्रिश्चियंस पर। तो जो सुन्नीस थे उन्होंने पैलेस्टीनियंस को सपोर्ट किया कि पैलेस्टीनियंस भी सुन्नीज हैं, हम भी सुन्नीज हैं, अगर दोनों साथ में मिल जाएंगे तो सुन्नियों की सरकार आ जाएगी। बहुत सारे जो शियाज थे उन्होंने भी फलस्तीनियों को इस्लाम को बेस बनाकर सपोर्ट किया कि ये भी मुसलमान है, हम भी मुसलमान हैं, सपोर्ट करेंगे। बहुत सारे शिया ग्रुप मुखालिफ भी थे और दोनों साइड के, मतलब शिया और सुन्नी जो नेशनलिस्ट फैक्शन थे वो इस यूनिटी के खिलाफ थे, क्योंकि उनका मानना था कि पैलेस्टीनियंस बाहर के हैं, वो हुकूमत में नहीं होने चाहिए। उसके बाद जो मैरोनीत क्रिश्चियंस थे ये पूरी तरह इसके खिलाफ हो गए। ये इनसिक्योर फील कर रहे थे कि अब तो मुस्लिम्स का राज आ जाएगा, कंट्री से हमारा इन्फ्लुएंस पूरी तरह खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये जो मैरोनीत क्रिश्चियन कम्युनिटी है ये हमेशा से लेबनान के अंदर पावरफुल थी। 1946 में जब फ्रांस चला गया और इन लोगों ने पावर शेयरिंग की आपस में, तो उसके अंदर भी मैरोनीत प्रेसिडेंट बनेगा और शिया स्पीकर बनेगा और जो सुन्नी होगा वो प्राइम मिनिस्टर बनेगा। मतलब कंप्लीट पावर शेयरिंग कर ली गई थी, लेकिन अब इनका इन्फ्लुएंस खत्म हो जाता। इसलिए 1975 में सिविल वॉर हो गई और सिविल वॉर बढ़ती जा रही थी। जब इसराइल ने देखा कि सारे लेबनानी आपस में लड़ रहे हैं तो उसने 1982 में लेबनान के ऊपर हमला कर दिया अपने पॉलिटिकल फायदे के लिए कि वो यहां पर आएगा और पैलेस्टीनियन ग्रुप्स को टारगेट करेगा। उसके बाद यहां पर एक क्रिश्चियन फैक्शन बनाकर उन्हें अपने मिलिशिया की तरह लेबनान के अंदर इस्तेमाल करेगा और उनका साउथ में कब्जा करवा देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि तीन साल पहले ईरान में आया था इस्लामिक रेवोल्यूशन। खुमैनी अपनी आइडियोलॉजी को शिया रीजन में बढ़ाना चाहते थे, तो 1982 में ही ईरान की मदद से फॉर्म हुआ हिजबुल्लाह और हिजबुल्लाह ने 18 साल जंग लड़के इसराइल को हरा दिया। उसके बाद तीन इंपॉर्टेंट रीजन थे जिसकी वजह से हिजबुल्लाह एक कामयाब ऑर्गेनाइजेशन बनी, क्योंकि किसी ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्म हो जाना और उसका कामयाब हो जाना दो अलग बातें हैं। इनकी कामयाबी का सबसे बड़ा रीजन था शिया मार्जिनलाइजेशन, कि आज तक शिया कम्युनिटी के साथ नाइंसाफ होता हुआ आया था लेबनान में। मतलब मैरोनीत क्रिश्चियंस या सुन्नीज, इन्हीं लोगों के पास पावर थी, यही लोग आगे थे। शिया सोशली, इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली तीनों एतबार से पिछड़े हुए थे।
इसलिए उन्होंने हिजबुल्लाह को फुल सपोर्ट कर दिया। अब अगर किसी कंट्री की 30 परसेंट पॉपुलेशन एक ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कर देती है तो वो ऑटोमेटिकली कामयाब हो जाएंगे। और दूसरा रीजन था इसराइली इन्वेजन। इसराइल के हमले से मुस्लिम्स यूनाइट हो गए थे और क्रिश्चियन इसराइल को सपोर्ट कर रहे थे और हिजबुल्लाह का सपोर्ट बढ़ता हुआ जा रहा था। इन्होंने जैसे ही इसराइल को हराया, वैसे ही पूरे लेबनान के लोग इस बात को समझ गए कि ये लोग एक प्रोटेक्टर की तरह हैं जो साउथ के बॉर्डर्स को महफूज रख सकते हैं। इसीलिए इनकी लेजिटिमेसी थोड़ी बहुत उन सोसाइटी में बढ़ी। जो शिया और सुन्नी हैं वो दोनों इस बात को मानते हैं कि इन लोगों ने दो चीजों से कंट्री को बचाया, एक क्रिश्चियन सेक्टेरियनिज्म और साथ में इसराइली अग्रेशन। और तीसरा रीजन है सिविल वॉर। 1975 से 1990 तक की जो 15 साल लेबनान में सिविल वॉर चली, इस सिविल वॉर ने हिजबुल्लाह को सबसे पावरफुल साइड बना दिया, क्योंकि ये सबसे सक्सेसफुल साइड थे जंग के। इन्होंने हथियार डालने से इनकार कर दिया, बाकी सारे ग्रुप्स ने हथियार डाल दिए थे। फिर जो लेबनान की पार्लियामेंट थी उसने इन लोगों को राइट दिया कि ये लीगली हथियार रख सकते हैं, अपनी फौज बना सकते हैं, ताकि इसराइली अग्रेशन से लेबनान को बचा सकें। देन इन्होंने पॉलिटिकली अपने आप को और पावरफुल बनाया और 1992 आते आते एक बड़ी पॉलिटिकल फोर्स बन गए जिनको ऑलमोस्ट कंट्री की पूरी शिया कम्युनिटी सपोर्ट करती थी। इन्होंने हेल्थ, एजुकेशन और दूसरे सूबों में काम किए। अब दो इंपॉर्टेंट सवाल, सबसे पहला कि मुल्क की मिलिट्री हिजबुल्लाह से कमजोर कैसे रह गई, और दूसरा कि हिजबुल्लाह इसराइल के ऊपर हमला क्यों नहीं कर देता। मुल्क की मिलिट्री इसलिए कमजोर रह गई क्योंकि 1990 के बाद से आज तक मुल्क की इकोनॉमिक हालत बहुत खस्ता है। जीडीपी डाउन है, पॉवर्टी रेट 80% है, अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, तो सरकार उभर ही नहीं पा रही और वो लोगों के डेवलपमेंट के लिए काम नहीं कर पा रही और उसके बहुत सारे रीजंस हैं। लेकिन इसी वजह से वो फौज के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे, फौज मॉडर्नाइज नहीं हो पा रही, किसी बड़ी कंट्री के साथ वो कॉपरेशन नहीं कर पा रहे, कोई बड़ी वेपन डील नहीं कर पा रहे और ना ही कोई बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज करा पा रहे हैं। इसीलिए कंट्री की मिलिट्री हिजबुल्लाह से कमजोर हो चुकी है। अब हिजबुल्लाह के केस में क्या है, इनके पास ईरानियन फंडिंग है, सीरियन फंडिंग है, रशियन फंडिंग है, इन सारी कंट्रीज से हथियार आ रहे हैं, फिर इंटरनेशनल फंडिंग है। चारों तरफ से हिजबुल्लाह के पास सिर्फ एक ही काम है कि वो कैसे अपनी फौज को ज्यादा स्ट्रांग बनाए, क्योंकि बाकी सारे जो वो काम कर रहे हैं, जो पब्लिक के लिए हैं, जो गवर्नमेंट के तौर पे हैं, वो सारे गवर्नमेंट के फंड से किए जा रहे हैं। हमला इसलिए नहीं कर सकता हिजबुल्लाह क्योंकि वो एक ग्रुप है या एक पॉलिटिकल फोर्स है जो रिप्रेजेंटेशन करती है शिया कम्युनिटी का, मतलब एंटायर लेबनान का नहीं। उसके बाद मान लो अगर मुसलमान इस बात के लिए यूनाइट रहे कि हाँ इसराइल के ऊपर हमला करना है, तो एक 32% की नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन है जो इसके मुखालिफ रहेगी, तो कंट्री के अंदर कंडीशंस और बिगड़ सकती हैं। फिर उसके बाद चाहे शिया हो, सुन्नी हो, ड्रूज हो या क्रिश्चियंस हो, इन सारे लोगों का यह मानना है कि कंट्री की इकोनॉमिक हालात बहुत खराब है, इस वक्त हम कोई जंग बेयर नहीं कर सकते। अगर हम कोई जंग लड़ते हैं तो हालात और ज्यादा बिगड़ जाएंगे। और मुस्लिम्स के बीच में एक परसेप्शन है कि इतनी बड़ी बड़ी मुस्लिम पावर्स हैं, इतनी सारी ऑयल रिच कंट्रीज हैं, Saudi, UAE, Oman, Qatar, Kuwait, ये लोग क्यों नहीं बोलते? यूएई तो उल्टा बोल रहा है। इतनी बड़ी बड़ी मिलिट्रीज हैं, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, इजिप्ट और इंडोनेशिया, ये लोग क्यों नहीं बोलते? अगर ये कंट्रीज कोई मेजर स्टेप उठाएं तो लेबनान उसमें अपना शेयर दे सकता है और ये बिल्कुल वाज़ेह बात है।
इसलिए हिजबुल्लाह लेबनान के नेशनल फ्रेम से बाहर आकर काम नहीं कर सकता। और दूसरा फैक्टर है ईरान। ईरान यूनाइटेड स्टेट्स के साथ किसी रीजनल कॉन्फ्लिक्ट में नहीं जाना चाहता, क्योंकि इन्होंने बहुत मेहनत से जो रीजनल इन्फ्लुएंस बनाया है वो पूरी तरह खत्म हो जाएगा किसी बड़े कॉन्फ्लिक्ट के बाद। इसलिए वो हिजबुल्लाह पर अपनी पकड़ का इस्तेमाल करके इन्हें रोक रहे हैं। जंग सिर्फ एक ही सूरत में हो सकती है जब इसराइल परेशान होकर हिजबुल्लाह के ऊपर हमला कर दे। इस वीडियो में बस इतना था। वीडियो को शेयर करें। Thank you so much for joining us.